बिल्कुल, और अब नजर डालते हैं दोनों ही टीमों के X FACTOR के बारे में अखिल, क्योंकि X FACTOR ऐसे हम चूज करते हैं जो शायद सटीक भी बैठते हैं। तो अगर X FACTOR की बात की जाए दोनों टीमों से, तो आपको क्या लगता है कि कौन से ऐसे खिलाड़ी जो है वो मैच विनर का काम कर सकते हैं?
मुझे लगता है SRH की ओर से अभिषेक शर्मा, क्योंकि अच्छी फॉर्म में भी हैं, 177 रन बना चुके हैं, अच्छा स्ट्राइक रेट उनका है।
हम्म
उसके अलावा हेनरिच, अगर एक एक ही प्लेयर चुनूं तो मैं कहूँगा अभिषेक शर्मा। हैदराबाद की संभावित प्लेइंग इलेवन भी आपके सामने है। ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा, इनके ऊपर नजरें बनी रहेंगी और लगातार ये खिलाड़ी इंप्रेस कर रहा है, लगातार रनों का अंबार लगा रहा है। उम्मीद है कि मेरी ओर से अभिषेक शर्मा X FACTOR.
और RCB की बात की जाए तो RCB के प्लेइंग इलेवन से कौन सा ऐसा प्लेयर लग रहा है संभावित जो कि मैच को <laughs> अलग रुख बदल सकता है?
ये RCB की प्लेइंग इलेवन आपके सामने है। Virat Kohli, Faf du Plessis captain, Will Jack, Rajat Patidar form हासिल की पिछले मैच में, कैमरून ग्रीन क्योंकि मैक्सवेल इंजर्ड है तो इनको प्लेइंग इलेवन का टिकट मिलेगा। दिनेश कार्तिक विकेट कीपर लगातार अच्छा करते आ रहे हैं। महिपाल लोमरोर या तो इम्पैक्ट प्लेयर होंगे, वरना प्लेइंग इलेवन का टिकट मिलेगा। रिश टॉपली तेज गेंदबाज, विजय कुमार वैशाख, आकाशदीप और मोहम्मद सिराज, ये RCB की संभावित प्लेइंग इलेवन हो सकती है। और इस टीम में से अगर कोई X FACTOR चुनना हो तो मैं चुनूंगा virat kohli को,
बिल्कुल, virat kohli ने हैदराबाद के खिलाफ पिछले साल शतक भी लगाया था और विराट की बात आती है तो विराट पारी की भी याद आती है और हर बार इन्होंने इंप्रेस किया है।
इसीलिए
पिछले मैच में चलिए मुंबई सामने थी और बुमराह सामने थे तो उनका बल्ला नहीं चल पाया, लेकिन इस बार हैदराबाद सामने है और अपने ही होम ग्राउंड में खेलने वाली है। M.Chinnaswamy Stadium में मैच खेला जाएगा, वहां पर virat kohli की जो फॉर्म है वो गजब के है और हमेशा हमने देखा है कि अपने होम ग्राउंड का एडवांटेज जो है वो हमेशा खिलाड़ी लेता है। तो यहाँ पर virat kohli से उम्मीद है कि एक विराट पारी खेले और पिछले फ्लैशबैक में जाते तो शतक भी आया था।
बिल्कुल।
फिर से उम्मीद करेंगे यहाँ फैंस की एक और शतक आए, क्योंकि पिछला शतक तो आ चुका है, पहले सीजन का एक, एक शतक तो आ, आ चुका है। विराट से उम्मीद है कि इस बार भी शतक लगाए। अब देखिए, अब बात करेंगे अखिल की RCB, क्योंकि पॉइंट्स टेबल पर सबसे निचले पायदान पर है, क्या करने होंगे ऐसे तीन काम जो कि जीत की तलाश जो है उन्हें और ये जीत जो है हासिल हो जाए?
सबसे पहला काम तो ये करना पड़ेगा कि जिनके जो चेहरे पर डर रहता है ना, उस डर को हटाना पड़ेगा, क्योंकि जहां virat kohli आउट होते हैं, फैफ आउट होते हैं, सिराज पिटने लगते हैं, इस टीम का हर एक खिलाड़ी टेंशन में आ जाता है, मतलब ऐसे चेहरे लटका के बैठ जाते हैं या ऐसे काम नहीं चलेगा। आप आईपीएल खेल रहे हैं, अभी तक छः मुकाबले हुए हैं, अभी भी आठ मैच बचे हुए हैं, RCB कम कर सकती है। उससे पहले भी टीम ने कम किया है, दो हज़ार सोलह में लगातार मैच हारे, फिर फाइनल खेला, रनर अप ये टीम रही थी। एक पहला काम तो ये करना है कि चेहरे पर से उदासी हटानी है, खुल के परफॉर्म करना है। दूसरा काम इस टीम को करना है मिडिल ऑर्डर को, क्योंकि virat kohli लगातार रन बना रहे हैं अंकिता, छह मैचों में तीन सौ उन्नीस पर्पल ऑरेंज कैप उनके पास है। फाफ डुप्लेसिस ने पिछले मैच में फॉर्म हासिल की, अर्धशतक निकला था उनके बल्ले से, लेकिन मिडिल ऑर्डर इस टीम का दिनेश कार्तिक को अगर साइड कर दें तो कोई भी नहीं चल पा रहा है। दिनेश कार्तिक के अलावा इस टीम के मिडिल ऑर्डर को जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। महिपाल लोमरोर, रजत पाटीदार, एक इनिंग से काम नहीं चलेगा पाटीदार, आपको टीम लगातार बैक कर रही है तो आपको डिलीवर करना पड़ेगा। उसके अलावा तीसरा काम इस टीम को करना पड़ेगा, अपनी गेंदबाजी में थोड़ा गहराई लानी पड़ेगी। मुझे लगता है कि आकाशदीप को इसमें अब शामिल करने की ज़रूरत है, क्योंकि यश दयाल को चार मौके दिए, कुछ नहीं किया, पिटाई भी हुई और हर मैच में एक विकेट। आप चार मैच खेल रहे हैं, एक्सपीरियंस प्लेयर हैं और एक विकेट औसत मैं उसको शानदार अच्छा नहीं मानता। मोहम्मद सिराज छः मैचों में इकॉनमी ग्यारह के ऊपर की है और केवल चार विकेट, तो यहाँ पे गेंदबाजी में टीम को थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस जोड़ना पड़ेगा। मुझे लगता है आकाशदीप को खिलाना बहुत ज़रूरी है अब।
बिल्कुल, आकाशदीप को खिलाना बहुत जरूरी है। जैसे अखिल ने कहा कि आप चेहरे पर मुस्कान लाइए तभी आप ये मैच जीत सकते हैं, कॉन्फिडेंस लाइए तभी आप ये मैच जीत सकते हैं। और एक खिलाड़ी की बदौलत आप टीम नहीं चला सकते, आपको हर एक प्लेयर पर काम करना होगा। आपको पता है कि आपकी वीकलिंग्स क्या है, यानी कि आपको रन इतने ज्यादा बना देने कि सामने वाली टीम जो है वो हार जाए, क्योंकि आपको पता है कि आप गेंदबाजी में उधार नहीं है। सिराज को पता नहीं क्या हो गया है, हम सिराज को एक रफ्तार मानते हैं अखिल, और हर बार इन्होंने इंप्रेस इंप्रेस किया, लेकिन जब आईपीएल खेलते हैं, जब ट्रॉफी की बात आती है आरसीबी की, आज तक एक भी ट्रॉफी नहीं आई है, और वो इंतजार जो है वो फैंस को हमेशा ये उम्मीद लगाकर बैठे रहते हैं कि शायद ये मैच जो है वो जीत जाए। तो देखिए, अगर आपको भी लगता है कि आरसीबी कुछ चेंजेस करेगी, कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपने अभी तक न्यूज़ नेशन और News Nation Sports को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।